नमस्ते जी सभी को। आज हम बनाने जा रहे हैं बाजार जैसी सफल मटर, जैसी बाजार में मिलती हैं। इसके लिए लिए मैं लाई हूँ दो किलो मटर ये। इनके दाने निकाल लूँगी सारे और आपको दिखाऊँगी कैसे बनाते हैं सफल मटर। तो ये सारे दाने निकल गए हैं, डेढ़ किलो के आसपास निकले हैं। अब मैं इनको धोऊंगी अच्छे से साफ पानी से। आप अच्छे से इनको रगड़ रगड़ के दो तीन बार धो लें। देखो ये एक्स्ट्रा इसके ऊपर जो छोटे छोटे मटर हैं या कोई ख़राब मटर है या किसी में कुछ कीड़ा वीड़ा लगा होता है तो वो निकल जाती हैं इस तरह। तो आप इस तरह अच्छे से मैंने तीन चार बार इनको धो के अब वापस इसी में मैं वापस निकाल लूँगी इन्हें सबको, ताकि नीचे कोई रेत वेत हो तो वो नीचे ही रह जाएगा इसमें। देखो ये नीचे छोटे छोटे से मटर वो रहे। अब ये मैंने पानी उबलना रख दिया था तभी, अब इस उबलते हुए पानी में मैं ये मटर डाल दूँगी। और ये बिल्कुल सिंपल पानी है, इसमें कुछ भी नहीं डाला है, नमक नहीं डालना है, सोडा नहीं डालना है, कुछ नहीं डालना। आप सिंपल पानी बॉईल आ जाए तो उसमें मटर डाल दीजिए। अभी आप इसको हल्का सा चला के छोड़ दीजिए, जब इसमें एक बॉईल आ जाएगा तब तक हम इन्हें ऐसे ही पकाएंगे। पाँच से छः मिनट लगते हैं। अब देखो इसमें एक खदका पड़ गया है, तो आप इसको अच्छे से एक खदका पड़ने दें। देखो इसमें बॉईल आ रहा है, बस हमें इन्हें इतना ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, ठीक है। अच्छे से एक बढ़िया सा बॉईल आ जाए इसमें। बॉईल आ गया है देखो। अब मैं गैस कर दूंगी ऑफ, ठीक है। अब अभी मैं इनको निकाल लूँगी पानी में से। आप किसी भी छन्नी में ड्रेन कर दीजिए। तो मैंने ये इसमें, इससे मेरे पास जो है पूरी बनाते हैं उससे इसको निकाल निकाल के थाली में मैं रख दूँगी। सारा पानी निकाल दीजिए आप इसका। और इसको अब मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी तीन से चार घंटे, मतलब बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए, गर्म नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। आप इनको ठंडा कर लें पंखे के नीचे रख के।
तो मैंने भी देखो ये पंखा चल रहा था तो इसी के यहीं पे बाहर लॉबी में ये रख दिए हैं, ये ठंडी हो जाएंगी। अब जब ठंडी हो जाएगी तब मैं बताती हूँ क्या करना है आगे। अब देखो ये बिल्कुल ठंडी हो गई हैं, देखो कैसे matar हो गए हैं, थोड़े से कितने सुंदर लग रहे हैं। अब मेरे आपके पास कैसी भी पन्नी हो, आप उसमें पन्नी में इनको बहुत टाइट बंद नहीं करना है, बस हल्के से बंद करके और इन्हें, हाँ देखो ऐसे, ठीक है। आप चाहे तो रबड़ बैंड लगा सकते हैं। मैंने रबड़ ने, ये पन्नी बड़ी थी तो मैंने रबड़ बैंड नहीं लगाया है, मैंने ऐसे ही इसको फोल्ड कर दिया है। अभी आप इसको ऐसे ही बहुत टाइट मत करना, पन्नी फटने का डर रहता है, हल्का सा रखो बस इसको ऐसे ही। अब इसको आप फ्रीजर में रख दीजिए पाँच से छः घंटे के लिए, पाँच घंटे के लिए रख दीजिए पहले। इसी में रखे हैं तो निकालती हूँ तब दिखाऊंगी आपको। अभी ये देखो मैंने सुबह निकाले, रात को रखी थी तो मैंने सुबह निकाली है ये। देखो कितनी अच्छी है, जम गई हैं, इनका कलर भी चेंज नहीं हुआ है, देख रहे हैं आप। इन पर बर्फ़ जम गई है तो इनको सबको जो एक साथ जुड़ रही है इनको सबको अच्छे से अलग-अलग सा करके और आप इन्हें एक डब्बे में भर के स्टोर कर लीजिए। आप इन्हें एक से डेढ़ महीने भी स्टोर कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, क्योंकि हमारे घर की बिल्कुल इसमें कोई केमिकल तो लगा हुआ है नहीं। आप ऐसे डब्बे में भर के स्टोर के जब आपको ज़रूरत हो जब निकाल के बना लीजिए। मैं हमेशा ऐसे ही स्टोर करके रखती हूँ। और अब तो matar का सीज़न जाने वाला है तो आप ज़्यादा ला के भी स्टोर कर सकते हैं। तो आप इन्हें ऐसे स्टोर करके और वापस से फ्रीजर में ही रख लीजिए। ठीक है, नमस्ते फ्रेंड्स, बाय बाय।